Good morning students. This is the 13th chapter Occupations in India. Bharat में व्यवसाय। व्यवसाय क्या होता है? लोग अपने भरण पोषण के लिए, जीवन यापन के लिए पै, पैसे कमाने का जो माध्यम अपनाते हैं उसे ऑक्यूपेशन कहते हैं, व्यवसाय कहते हैं। जैसे कोई लोग ऑफिस में काम करते हैं, कोई खेती करते हैं, कोई बर्तन बनाते हैं, कोई कपड़े बेचते हैं, तो ये सभी उनका व्यवसाय है। The work that people do to earn a living is known as an occupation. जैसा कि मैंने अभी भी बताया, पीपल जो कि अपने जीने के लिए जो काम करते हैं उसे ही ऑक्यूपेशन कहते हैं। Let us learn about the different types of occupations practiced by the people of India. चलिए अब हम लोग अलग-अलग तरह के व्यवसाय के बारे में पढ़ें जो इंडिया के लोग अपनाते हैं। सबसे पहला है एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर मीन्स क्या होता है बच्चों? खेती, खेती करना, किसान। Agriculture is the most important occupation in India, specially in villages and small towns. Agriculture बहुत ही इम्पॉर्टेंट व्यवसाय है खा-, इंडिया में, खास करके गांवों में और छोटे शहरों में। Farmers grow food crops and domesticate animals like poultry and cattle for their meat, milk, eggs and other products. और, अ, किसान जो है वो अनाज तो उपजाते ही हैं, अनाज उपजाने के साथ-साथ, अ, जानवरों को भी पालने का काम करते हैं, जैसे कि गाय, भैंस और, अ, जैसे बकरी। उस, अ, किस लिए? मीट के लिए, अम, दूध के लिए, अंडों के लिए, अंडे के लिए, अंडे जैसे कि डक और हेंस, इन सब का, अ, पालन करते हैं। Some farmers grow cotton, tea, coffee and jute. और कुछ किसान जो कॉटन, टी, कॉफ़ी, जूट इन सब का भी, अ, उपज करते हैं। These are called raw materials और इन्हें रॉ मटेरियल्स कहा जाता है। After the farmer has grown the crops, these raw materials go to various industries where they are made in manufactured goods. और रॉ मटेरियल्स को किसान के द्वारा उपजाने के बाद उन्हें फैक्ट्री में, इंडस्ट्री में भेज दिया जाता है, जहाँ पर उससे सामान, दूसरे सब सामान बनाए जाते हैं। जैसे कि मैं एग्जांपल के लिए बता दूं, कॉटन के कपड़े बनते हैं ना, कॉटन उपजाकर फैक्ट्री में भेज दिया जाता है जहां उससे कपड़े बनाए जाते हैं। कॉफ़ी के सीड्स को भेज दिया जाता है जहां पर कि कॉफ़ी, अ, बनाया जाता है। फिर जूट, जूट के बैग, अ, बोरे, झोले, थैले, ये सभी बनाए जाते हैं। तो ये कहाँ पर बनेंगे? ये सभी बनते हैं फैक्ट्रीज में, और ये तभी हो पाएगा जब रॉ मटेरियल्स को फैक्ट्री तक पहुंचाया जाएगा। ओके, आगे अगर जाने तो besides agriculture and industries people in India also work in banks, post offices, telephone offices, restaurants and hospitals. India में एग्रीकल्चर के अलावा, इंडस्ट्रीज़ के अलावा और भी जगह लोग काम करते हैं, जैसे बैंक में करते हैं, पोस्ट ऑफिस में करते हैं, टेलीफोन ऑफिसेस में काम करते हैं, रेस्टोरेंट में करते हैं और हॉस्पिटल्स में करते हैं। These places provide us with services in our everyday lives. और ये सभी जगह जो है, ये कोई सामान वहाँ पर नहीं बनता है, ये सर्विस देते हैं हम लोगों को प्रतिदिन के काम के लिए। अगर मान लीजिए कोई टेलीफोन ऑफिस में बैठकर काम ना करे, फिर हम लोगों का बात करना कैसे हो पाएगा, है ना। हॉस्पिटल्स में अगर डॉक्टर नर्स ना हो तो फिर आ, मरीज का इलाज कौन करेगा? और अगर रेस्टोरेंट में वेटर ना हो, शेफ ना हो, तो फिर खाना कैसे खाएंगे हम लोग रेस्टोरेंट में जाकर? तो वो सभी सर्विस प्रोवाइड करवाते हैं हम लोगों को। Most of these service based occupations are common in cities, और ये सभी खास करके शहरों में बहुत ही कॉमन है। चलिए फैक्ट क्वेस्ट में देखें क्या है। Punjab and Haryana are the largest wheat producing states in India. Punjab और हरियाणा ये दोनों भारत में सबसे अधिक गेहूं उपजाने का जगह है, गेहूं उत्पादक राज्य है। और एक क्वेश्चन भी यहाँ पर है, फाइंड आउट, पता करिए आप लोग कि where in India do farmers grow crops like rice. और भारत के किस राज्य में अधिक राइस, धान उपजाया जाता है, चावल उपजाया जाता है। अब यहाँ देखिए क्या है, write R for raw materials and M for manufactured goods. इसमें आर लिखना है जो कि रॉ मटेरियल्स है, और मैन्युफैक्चर्ड गुड के लिए एम लिखना है, यानी कि जो अभी कच्चा माल है जिसको कि फैक्ट्री तक भेजा जाना है उसके लिए आर, और जो कुछ बनकर तैयार हो गया उसे क्या कहेंगे, मैन्युफैक्चर्ड गुड। तो आप इसमें से देखकर लिखो किसमें आर होगा और किसमें एम होगा। How flour reaches us. आटा, आटा हम तक कैसे पहुंचता है, जिससे हम लोग रोटी बनाते हैं, आटा से रोटी बनता है ये तो जानते होंगे, तो कैसे हम तक आटा पहुंचता है? We buy food from shops and the market, but how does the food get there?
तो इसको ध्यान से देखिए। We buy food from shops and the market, but how does the food get there? हम लोग भोजन दुकानों से, बाजार से खरीद तो लेते हैं, लेकिन वो वहाँ कैसे आता है, बाजार में वो चीज़ कैसे आता है, इसी चीज़ को जानेंगे इसमें। Let us see how flour reaches us in the form of chapatis. और हमें, हम इसमें ये भी देखेंगे कि कैसे फ्लोर हम तक आता है, जिससे कि हम लोग चपाती बनाते हैं, रोटी बनाते हैं। In India flour is also made from rice, gram, chickpea, bajra, maize and corn. Bharat में इन सब चीज़ों से भी आटे बनाए जाते हैं। तो चलिए इसका हम लोग एक श्रृंखला पढ़ें, सीरीज कैसे कैसे होता है। Farmers sow seeds and cultivate the crop. किसान बीज बोते हैं और जब फसल पककर तैयार होता है तो उसे काट लेते हैं। और उसके बाद क्या होता है, when the crop ripen, farmers cut and gather it, this is called harvesting. और इसके बाद क्या होता है, जब फसल पक जाता है तो किसान उसे काट कर इकट्ठा करते हैं और इसे हार्वेस्टिंग कहा जाता है। Harvested wheat is sent to flour mills where it is grinded with the help of machines to make flour. और उस गेहूं को भेज दिया जाता है या अनाज को भेज दिया जाता है फैक्ट्री। कौन सा फैक्ट्री? तो फ्लोर मिल्स, जहाँ पर आटे बनते हैं और वहाँ मशीन की सहायता से उसे पीसकर आटा बनाया जाता है। ओके, तो चलिए इसमें इको फैक्ट है, एक इको फीट है, इसे हम लोग देखें कि too much farming on a piece of land decreases the quality of the soil. Too much farming, एक जगह पर बहुत अधिक खेती करने से वहाँ की, वहाँ की जो मिट्टी होती है उसकी उर्वरा शक्ति, उसकी जो क्वालिटी है वो घटता है। तो चलिए आगे देखें, नंबर फोर में फिर क्या होगा। Wheat flour is packed and sent to markets from where we can buy it. और मिल से आटे को पैक करके मार्केट में भेजा जाता है और फिर जहाँ से हम लोग खरीद सकते हैं उसे। और जब घर आ जाता है आटा, फिर क्या होता है, we make chapatis using wheat flour at home. और जब <clears throat> घर में आटे को लाकर उससे चपाती बनाते हैं, रोटी बनाते हैं। How clothes are made, अब हम लोग ये देखेंगे कि कपड़े कैसे बनते हैं। We know that kurtas are made from cloth, but where does the cloth come from? हम लोग जानते हैं कि कुर्ता कपड़े से बनता है, लेकिन ये कपड़ा कहाँ से आता है बच्चों, बताओ ये कपड़ा कहाँ से आता है? A team of people work together to produce these manufactured goods.
लोगों के समूह एक साथ काम करते हैं, तब जाकर ये बने हुए सामान हम तक पहुँच पाता है। Therefore these occupations involve team work और ऐस इसीलिए ऐसे व्यवसाय को टीम वर्क कहा जाता है। अब इसके हम लोग इसको स्टेप्स को पढ़ेंगे कि कैसे हम लोगों तक कपड़ा पहुँचता है। Farmers grow the cotton plants in fields. किसान अपने खेत में कॉटन उपजाते हैं। The cotton that is plucked from the plants is a raw material. और प्लांट से कॉटन को तोड़कर निकालना इसे रॉ मटेरियल कहते हैं। वो मतलब निकाला हुआ कॉटन, यानी कि कॉटन हो गया, उपज गया, उसे तोड़कर रख लिया गया, तो वो जो रख कर इकट्ठा किए उसे कहेंगे हम लोग रॉ मटेरियल। और नंबर टू में क्या होगा कि plucked cotton is taken to factories where it is spun into thread by spinners. और फिर उस रॉ मटेरियल को भेजा जाएगा फैक्ट्री और वहाँ पर उससे बनाए जाएँगे धागे। देखिए इसके हाथ में आपको धागा दिख रहा होगा, इससे धागे बनाए जाएँगे। और नंबर थ्री में क्या होगा, the thread is then taken to factories where weavers weave the thread into cloth. और फिर उस धागे को उस फैक्ट्री में भेजा जाएगा जहाँ बुनकर उसे बुनकर कपड़े बना देंगे। और चौथे में क्या होगा, when the cloth is ready tailors stitch cloths from it. और जब कपड़े बनकर तैयार हो जाएँगे तो वो जाएगा टेलर के पास। टेलर मीन्स क्या होता है, दर्जी। फिर दर्जी उसे सिलकर कपड़े बना देगा। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो, ये दर्जी कपड़ा सिल रहा है। और फिर उस कपड़े को हम खरीद सकते हैं। अब नेक्स्ट है arts and crafts of India. अब हम लोग इसमें आर्ट एंड क्राफ्ट के बारे में पढ़ेंगे, इंडिया के art and craft. India is well known for its arts and crafts. India अपने आर्ट और क्राफ्ट के लिए काफ़ी मशहूर है। जैसे artisans use different raw materials and different designs to make many beautiful objects. जितने भी आर्टिसियंस हैं, कलाकार हैं, वो अलग-अलग तरह के रॉ मटेरियल्स का उपयोग करते हैं ताकि अलग-अलग डिज़ाइंस के वो आ, क्या कहते हैं, आर्ट कर सके, बहुत सारे ब्यूटीफुल ऑब्जेक्ट्स बना सके।
Goods made in Rajasthan, Punjab, Uttar Pradesh, Gujarat, Assam and South India are famous around the world. और इस आर्ट एंड क्राफ्ट के लिए खास करके राजस्थान, पंजाब, उत्तर प्रदेश, गुजरात, असम, साउथ इंडिया ये काफ़ी फेमस है। अब कैसे आर्ट आप लोगों के मन में आ रहा होगा अभी, कैसा आर्ट एंड क्राफ्ट? तो आप लोगों, आप लोग जब कभी डिज्नीलैंड मेला जाते होगे तो वहाँ पर आप देखते होगे कि बांस का बहुत सुंदर सुंदर चीज़ बनाया हुआ है, जैसे कि फूलदान होता है या कोई छोटी छोटी टोकरी, और जो कि, जो कि बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव, जैसे कि पेन स्टैंड और बहुत ऐसा चीज़ है जो बनाया जाता है। जैसे जूट का बहुत हाथ से बिना हुआ थैला, बैग और कोई टोकरी, मतलब इस तरह, इस तरह की चीज़ें जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव दिखता है, वो, वो जो है कला का ही प्रतीक है। तो आ, जैसे कि यहाँ पे यहाँ देख सकते हैं एम्ब्रॉयडर्ड क्लॉथ्स है, और यहाँ देखिए ये सिल्क है और जूटीज़ है और बैम्बू गुड्स है, और बैम्बू का, बैम्बू का तो अभी मैंने बताया ही। और मधुबनी पेंटिंग है, मधुबनी पेंटिंग के लिए भी इंडिया बहुत ज़्यादा फेमस है। और तो ये सारी चीज़ें हमारे आर्ट एंड क्राफ्ट में आता है। तो अब हम लोगों, हम लोग रिकॉल करेंगे एक बार कि इस चैप्टर में हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा। हम लोगों ने पढ़ा Occupations in India, और जिसमें कि भारत के व्यवसाय के बारे में पढ़ा और वो कैसे कैसे हैं। एक तो पहला, सबसे पहला हम लोगों ने पढ़ा एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर काफ़ी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि बिना भोजन के हम लोग तो रह ही नहीं सकते, है ना। और भोजन कहाँ से मिलेगा? किसान से मिलेगा, क्योंकि किसान ही अनाज उपजाते हैं। उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा इंडस्ट्रीज़ के बारे में। इंडस्ट्रीज़ के बारे में क्या पढ़ा? किसान जब रॉ मटेरियल्स का आ, आ, ये उपज करते हैं, यानी कि रॉ मटेरियल्स उपजाते हैं, उसे इंडस्ट्री तक पहुंचाया जाता है और वहाँ पर उसे सामान बनाया जाता है। और उसके बाद नेक्स्ट पढ़े हम लोग सर्विस सेक्टर के बारे में। सर्विस सेक्टर जैसे कि टेलीफोन ऑफिसेज में लोग काम करते हैं, बैंक में काम करते हैं, हॉस्पिटल में काम करते हैं, तो ये सभी सर्विस सेक्टर हो गया। अब, अब हम लोग बारी बारी से फिर से एक बार देखते हैं एग्रीकल्चर में क्या पढ़ा। फार्मर्स, एनिमल्स, डोमेस्टिकेशन, यानी कि फार्मर्स किसान के बारे में हम लोगों ने पढ़ा, और एनिमल डोमेस्टिकेशन यानी कि जानवरों का पालन पोषण के बारे में भी हम लोगों ने पढ़ा। और इसके बाद इंडस्ट्री से क्या होता है, मैन्युफैक्चर्ड गुड, इंडस्ट्री में मैन्युफैक्चर्ड गुड गुड्स बनाए जाते हैं, सामान बनाए जाते हैं। और सर्विस सेक्टर में किसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा कि banks, post offices, restaurants, hospitals, तो इन सब के बारे में हम लोगों ने पढ़ा। और, और इसमें हम लोगों ने आर्ट एंड क्राफ्ट्स के बारे में भी पढ़ा, जो कि हम लोगों ने सबसे लास्ट में पढ़ा था।
और ये अलग अलग देशों में भी भारत बहुत ज़्यादा फेमस है यहाँ के आर्ट और क्राफ्ट के लिए। और जब भी टूरिस्ट आते हैं यहाँ पर तो यहाँ की जो ये हाथ से बनाए हुए बहुत सारे सामान की बहुत तारीफ़ भी करते हैं और कभी कभी तो उसे ख़रीदते भी हैं। Okay, thank you.